Hello friends, I am Neeru and most welcome to my channel beauty and hairstyles. Friends, क्या आपको भी ये प्रॉब्लम आती है कि कुछ टाइम बाद आपका ब्लश गायब हो जाता है? यानी कि आप मेकअप करते हो, कुछ टाइम बाद आपका जो ब्लश है वो दिखाई ही नहीं देता। आपको लगता है कि आपने ब्लश किया लेकिन किया ही नहीं। तो आज मैं आपके लिए यही वीडियो लेके आई हूँ कि जो कुछ टिप्स जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि ब्लश को किस तरह से लगाएं कि वो गायब ना हो, यानी वो दिखाई दे कि आपने मेकअप में कुछ किया हुआ है। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने ब्लश नहीं किया, फिलहाल contour किया है, आई मेकअप कर लिया है, मेकअप बेस सेट कर लिया है, पूरा सब कुछ, लेकिन ब्लश नहीं किया है ना। तो चलिए अब हम ब्लश कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपको ये प्रॉब्लम आती है ना कि ब्लश थोड़ी देर बाद ऑक्सीडाइज सा हो जाता है और जैसे गायब ही हो जाता है, तो आ, इस वीडियो को देख के आपके साथ ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो मैंने, मेरे पास ना यहाँ पे टिंट है, Lip chicken tint, जो कि ब्लश बहुत अच्छा अप्लाई करता है, यानी इससे ज़्यादा अच्छा मुझे बहुत पर्सनली बहुत अच्छा लगता है, और आ, इसका यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है अपना ब्लश, जिसको मैं अपने देखिए यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ इस फॉर्म में, अपने नोज़ के सेंटर में, और यहाँ पर हम इसे अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, थ्री डॉट यहाँ पे लगा लें, थ्री एक डॉट यहाँ पे लगा लें, ठीक है, और यहाँ पर हम इसे अप्लाई कर लेंगे क्योंकि हमने ब्लश यहीं पे ही अप्लाई करना है। अब इसको ब्लेंड करने के लिए, क्योंकि ये होता है लिक्विड फॉर्म में, अगर आप इसे ब्लेंडर से ब्लेंड करोगे ना तो ब्लेंडर सारा का सारा ब्लश अपने अंदर सोख लेगा। तो इसको ब्लश करने के लिए ना एक अच्छे से ब्यूटीफुल से ब्रश का यूज़ करें और इस तरह से इसे ब्लेंड करें। आप देखिए कितना ब्यूटीफुल लुक आया है हमारे ब्लश का। इस तरह से नोज़ के सराउंड एंड ये देखिए। अब इसको भी हम इसी तरह से, जैसे कि हमने ब्लश अप्लाई किया है, इस तरह से नहीं छोड़ना है इसे। अगर आप छोड़ सोच रहे हो कि इस तरह से छोड़ दें तो ऐसे इसको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। हाँ, एक चीज़ यानी कि जब आप टिंट का यूज़ करते हो ना तो डेफिनेटली आप ब्लेंडर का यूज़ ना करें। अब देखिए कितना अच्छा टिंट आया है, है ना, लेकिन इसको ऐसे नहीं छोड़ना है। अब आपको लग रहा है ना कि मैंने ब्लश अप्लाई किया है, है ना, अब आपको लग रहा होगा। अब, अब यहाँ पे जो मैंने ब्लश अप्लाई किया है ना, ये यहाँ पे मैंने, अब ये देखिए ये पाउडर ब्रश है, क्या है ये, पाउडर सेटिंग का ब्रश। लेकिन मैं इसका यूज़, अब आप कहोगे कि ये तो पाउडर सेटिंग का ब्रश है, आप इसको आ, इसको ब्लेंड करने के लिए क्यों यूज़ कर रहे हो? देखिए इसका भी एक रीज़न है, क्योंकि ना ये बहुत फ्लफ़ी है। आप देखिए जब ये इसे ब्लेंड करती हूँ ना, ये बहुत अच्छे से ब्लेंड करता है। आप ना इस ब्रश से कभी हाइलाइटर लगा के देखना, कितना ब्यूटीफुल हाइलाइटर लगेगा। मैं हाइलाइटर भी इसी ब्रश से लगाती हूँ। तो ये हो गया है हमारे पास कि जो हमने टिंट यूज़ किया था। टिंट यूज़ करने के बाद आपको इसे ऐसे नहीं छोड़ना है, ठीक है। टिंट यूज़ करने के बाद आपने ना एक और अपना ब्रश लेना है, इस तरह का, इस तरह का ब्रश लें और उसमें उस ब्रश से नहीं करूँगी क्योंकि उसमें ना मैं नहीं चाहती कि प्रोडक्ट ज़्यादा आए, मुझे इसी तरह का इफ़ेक्ट चाहिए, इस यानी कि मैं नहीं चाहती कि इससे ज़्यादा आए। तो मैं क्या करूँ कि एक और ब्रश लूँगी, बिल्कुल हल्का सा एक और ब्रश ले। ये वो जो था वो टिंट था, ये पेस्ड फॉर्म में है। इसको मैं जस्ट इस तरह से रखूँगी, एक्सेस को इस तरह से डैप करूँगी एंड then इसको इसके ऊपर अप्लाई करना स्टार्ट करूँगी। इससे क्या होगा, ये सेट हो जाएगा। याद रखना ब्लश के ऊपर ब्लश ही करना है, ब्लश के ऊपर ब्लश ही करना है और बस बहुत कम क्वांटिटी में लगाना है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लगाओगे तो आपका फेस पे बहुत ज़्यादा दिखाई देगा। तो हमने क्या, इससे क्या हुआ कि आपका जो टिंट है ना, आपने उस टिंट को ब्लश से ही सेट कर लिया। इससे क्या होगा, आपका ब्लश है ना वो टिका रहेगा एक जगह और पूरा दिन कहीं नहीं जाएगा जब तक आप उसे नहीं निकालोगे। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो इस तरह से हमने इसे डैप करके सेट कर दिया और अब आप इस ब्रश ब्लश को निकाल के दिखा दो, ये ब्लश अब कहीं नहीं जाने वाला। सो फ्रेंड्स, ये छोटे-छोटे से टिप्स होते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब आप एक चीज़ और देखिए कि मैंने जो टिंट था वो लिक्विड फॉर्म में था और जो मैंने सेकंड ब्लश अप्लाई किया है वो प्रेस्ड फॉर्म में यानी हल पाउडरी फॉर्म में था। तो जब मैंने लिक्विड यूज़ किया तो मैंने क्या किया, अपने बड़े इस तरह के ब्रश का यूज़ करके इसे अच्छे फैला लिया, ब्लेंड कर लिया। तो ब्लेंड अच्छे से हो गया था। जब ब्लेंड हुआ तो मैंने इस तरह का ब्रश यूज़ किया, ठीक है। तो ये जो जब मैंने वो लिया यानी ब्लश लिया अपना, तो बहुत कम क्वांटिटी में लिया है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना है। और उसके ऊपर इस तरह से नहीं खींचना है, उसके ऊपर ना हल्का सा बस इस तरह से, इस तरह से डैप करना है। और डैप करते वक्त जो आप स्टार्ट करोगे पीछे से स्टार्ट करना है इस तरह से, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होगा तो पीछे रह जाएगा, आगे नहीं आएगा इस तरह से। तो ये फॉर्मूला आपको यूज़ करना है। अगर आप इस मैट वे में चलोगे ना तो आपका ब्लश कहीं नहीं जाने वाला है। अब आप देखिए मेरा ब्लश यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, अब आपको विजिबल हो रहा होगा, ये आ रहा है एंड then nose पे आ रहा है एंड then इस वे में जा रहा है। तो इस तरह से आपको यूज़ करना है। तो ये मुझे तो ये काफ़ी अच्छा टेक्निक लगती है ब्लश को यूज़ करने की। आप इसको यूज़ करके देखिएगा कि आप बहुत ही बहुत ही अच्छा आपको फील होगा और बहुत ही अच्छा आपको रिज़ल्ट भी मिलने वाला है। ज़्यादातर और टिंट को हमेशा ब्रश से ही ब्लेंड करना है, ब्लेंडर से ब्लेंड नहीं करना। अगर आप ब्लेंडर से टिंट को ब्लेंड करोगे ना तो ब्लेंडर सारा सोख लेगा। हाँ, अगर आपका टिंट बहुत ज़्यादा हो गया है तो हल्का सा डैप करोगे ना तो उसकी इंटेंसिटी कम हो जाएगी। लेकिन अगर आप जो प्रेस्ड फॉर्म का ब्लशर अपने टिंट के ऊपर बहुत ज़्यादा लगा दोगे तो इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और बहुत ज़्यादा रेडिश दिखाई देगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, बैलेंस करके रखें ताकि बहुत ज़्यादा ना हो और बहुत कम भी ना हो, यानी एक इफ़ेक्ट आए लेकिन गंदा ना लगे, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये है हमारा ब्रश कैसे अप्लाई करना है। आई होप सो, ये देखिए फ्रेंड्स, आई होप सो कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। थैंक यू वीडियो देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hair style पर मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.